हेलो गाइस, आज का video बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस, जैसा कि आपको पता होगा कि Instagram रील्स पर अभी इस तरह की एटीट्यूड status video बहुत ही ज़्यादा वायरल चल रही है। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी tikiapp पर कुछ इस तरह की एटीट्यूड status video बनाकर अपलोड करेंगे तो आपकी video भी यहाँ पर बहुत जल्दी वायरल हो सकती है। दोस्तों, आपको इस तरह की एटीट्यूड shayari status video बनाने के लिए आपको पिक्सल लैब ऐप को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों, आपको pixel lab app play store पर मिल जाएगा, तो आपको पिक्सल लैब ऐप को डाउनलोड कर लेना है। आप देख सकते हैं पिक्सल लैब ऐप को मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है, तो डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन करना है। पिक्सल लैब ऐप ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। गाइस, आपको बीच में एक न्यू टेस्ट वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको इसको डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है डिलीट वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस न्यू टेक्स्ट वाला ऑप्शन डिलीट हो जाएगा। गाइस, आपको राइट साइड में थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पर क्लिक करना है, यूज इमेज फ्रॉम गैलरी, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपकी मोबाइल की यहाँ से गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आपको उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप video को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ से हम इसमें एक वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लेंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने इस वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लिया है। आप यहाँ पर किसी भी फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब गाइस आपको यहाँ पर इसमें नाइन रेशो सिक्सटी वाली साइज को इसमें सिलेक्ट करना है। इस तरह से आपको इसको सिलेक्ट करना है, राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। गाइस आपको ऊपर लेफ्ट साइड में प्लस वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस यहाँ से आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से गाइस आपको एक साड़ो पीएनजी इमेज को इसमें सेलेक्ट करना है। आपको इस इमेज की लिंक इस video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस तरह से आपको इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी इमेज कुछ इस तरह से आ जाएगी। तो आपको वॉलपेपर में इस तरह से नीचे साइड में इसको लगा देना है। आपको इसको फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा देना है। लगाने के बाद गाइस आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है टेक्स्ट वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद होने के बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से गाइस आपको इसमें shayari को लिखना है। तो गाइस मैंने shayari को पहले से ही कॉपी करके रखा है, तो यहाँ से हम इसको पेस्ट कर देंगे। ओके वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो गाइस आपकी shayari कुछ इस तरह से स्क्रीन पर आ जाएगी। अब यहाँ पर गाइस आपको इसमें बहुत सारे फॉन्ट देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करके इसमें किसी फॉन्ट को लगा सकते हैं इस तरह से। तो गाइस हम इनमें से किसी फॉन्ट को नहीं लगाएंगे।
गाइस जो Instagram पर वायरल फॉन्ट चल रहा है उस वाले फॉन्ट को यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे। तो आपको उस वाले फॉन्ट को डाउनलोड कर लेना है। आपको मेरे telegram channel पर फॉन्ट मिल जाएगा, तो आपको telegram channel को ज्वाइन करके फॉन्ट को डाउनलोड कर लेना है। अब गाइस आपको फॉन्ट डाउनलोड होने के बाद आपको एक ऐप को डाउनलोड करना है जिसका नाम है इंडियन फॉन्ट। इस पर आपको क्लिक करना है। ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, तो इस वाले इस वाले ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने के बाद आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस तरह से यहाँ पर आप जो भी shayari लिखना चाहते हैं यहाँ पर आपको इसको लिख देना है। तो यहाँ पर हमने पहले से ही कॉपी कर रखा है, तो यहाँ पर हम shayari को पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी shayari आ चुकी है। यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन मिल रहा है फर्स्ट में ही यूनिक कोड, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर क्लिक करते ही गाइस आपके सामने एक ऐड आएगी, आपको उसको स्किप कर देना है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है कॉपी वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद गाइस आपको पिक्सल लैब ऐप को ओपन करना है। तो इस तरह से गाइस आपको पिक्सल लैब ऐप को ओपन करना है। इस shayari को पहले हम डिलीट कर देंगे, यहाँ से हम इसको डिलीट कर देंगे। अब गाइस आपको टेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। गाइस आपने जो फॉन्ट वाले ऐप से shayari को कॉपी किया था यहाँ पर आपको उसको पेस्ट कर देना है। तो इस तरह से हम shayari को पेस्ट कर देंगे। आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इस तरह से हमारी shayari कुछ आ जाएगी। आपको फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको राइट साइड में स्क्रॉल करके फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आप देख सकते हैं मैंने इस वाले फॉन्ट को पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, तो इस वाले फॉन्ट को हम इसमें लगा देंगे। गाइस आपको पिक्सल लैब ऐप में फॉन्ट को ऐड करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपके जैसे भी फोल्डर में फॉन्ट हैं आपको उस पर क्लिक करना है। इस तरह से हम क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर जो भी फॉन्ट इसमें ऐड करना चाहते हैं आपको उस पर क्लिक करना है। इस तरह से आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको ऐड सेलेक्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका फॉन्ट यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इस तरह से आपको इस वाले फॉन्ट को ऐड कर लेना है। यहाँ से हम ओके पर क्लिक करके इस वाली shayari को सिलेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा फॉन्ट कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर आ चुका है। यहाँ से गाइस हम एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक होने के बाद इसको हम अच्छे से सेट कर लेंगे। इस तरह से हम shayari को अच्छे से सेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अमेजिंग तरह से हमारी shayari सेट हो चुकी है। अब गाइस आपको यहाँ से टेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस हम इसमें एक लाइन को सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से हम एक लाइन को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट होने के बाद आपको इसको नीचे साइड में इस तरह से लगा देना है। इस तरह से हम अच्छे सेट करने के लिए इसको अच्छे से लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं अब हमारी shayari कितने अच्छे तरह से यहाँ पर दिख रही है। गाइस आपको shayari पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको यहाँ से राइट साइड में स्क्रॉल करना है। यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिला कलर वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आप इसमें जो भी कलर सिलेक्ट करना चाहते हैं आप उसको कर सकते हैं।
यहाँ से गाइस हम इसमें येलो कलर को सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से गाइस आप इसमें अलग अलग कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कलर आप इसमें सिलेक्ट करना चाहते हैं। इस तरह से हम इसमें अलग अलग कलर को इसमें सिलेक्ट कर लेंगे। गाइस आप देख सकते हैं मैंने शायरी में अलग अलग कलर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। आप भी इसी तरह से शायरी में अलग अलग कलर को लगा सकते हैं। अब गाइस हमने जो यहाँ पर इस लाइन को सिलेक्ट किया था, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से हम इसमें भी कलर को कर लेंगे। कुछ इस तरह से हम इसमें भी कलर को लगा देंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी शायरी कितनी अमेजिंग तरह से यहाँ पर लग रही है। अब गाइस आपको इस फोटो को सेव कर लेना है। सेव करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसमें क्वालिटी को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम वेरी हाई वाली क्वालिटी को सिलेक्ट करेंगे और सेव टू गैलरी पर आपको क्लिक करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा जो वॉलपेपर है गैलरी में सेव हो चुका है। गाइस आपको प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। ओपन होने के बाद यहाँ से आपको एक ऐप को इसमें डाउनलोड कर लेना है। इनशॉट ऐप को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको एक ऑप्शन मिल रहा है video वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से गाइस आपको उस वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है। जिस वॉलपेपर को गाइस आपने अभी एडिट किया था उस वॉलपेपर को आपको सिलेक्ट करना है। राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा वो वाला वॉलपेपर यहाँ पर आ चुका है। अब गाइस आपको एक फर्स्ट में ही ऑप्शन मिल जाता है, इस पर, पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको नाइन रेशो सिक्सटी वाली साइज को सिलेक्ट करना है। राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। गाइस आपको वॉलपेपर की लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसको खींचकर यहाँ से इसकी लेयर को खींचकर थोड़ा सा बड़ा कर देना है। इस तरह से हम 12 सेकंड तक इसको लंबा कर देंगे। अब गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है फिल्टर वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। राइट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको इसकी लेयर को खींचकर पूरे वॉलपेपर में लगा देना है इस तरह से। अब गाइस आप देख सकते हैं हमारी video अभी कुछ इस तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब गाइस अब गाइस यहाँ से आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिला है म्यूजिक वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको फर्स्ट में एक ऑप्शन मिला है एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम video, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद गाइस हम video से ऑडियो को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। इस video का ऑडियो यहाँ पर हम निकाल लेंगे। आपको राइट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आप देख सकते हैं हमारे video में ऑडियो लग चुका है।
और गाइस आप देख सकते हैं हमारी video कितने अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब गाइस आपको राइट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक गाइस हम इस ऐप के वाटर मार्क को रिमूव करेंगे। रिमूव करने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है इनशॉट वाला। इनशॉट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फ्री रिमूव इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपके सामने एक ऐड आनी चालू हो जाएगी। आपको उस ऐड को वॉच कर लेना है। आप देख सकते हैं मैंने ऐड को वॉच कर लिया है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी video से इनशॉट वाला जो ऐप का वाटर मार्क है वो हट चुका है। अब गाइस आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है सेव वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको video की क्वालिटी को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से हम इसको दस सौ अस्सी की क्वालिटी में डाउनलोड करेंगे। आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिला है सेव वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस हमारी video डाउनलोड होने लगेगी। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी video डाउनलोड हो चुकी है। गाइस आप देख सकते हैं हमारी video कितनी अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। तो गाइस आप इसी तरह से Instagram रील्स के लिए attitude shayari status video बना सकते हैं। गाइस अगर ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।